हलो बच्चों, आज मैं आपको एक बहुत इंट्रेस्टिंग कहानी सुनाने आई हूँ, सुनोगे, एक दम नई स्टोरी है ये, मंगू नाई और भूत की स्टोरी, एक बार मंगू नाई अपने दुकान में बैठा था, कटिंग करने के लिए, दाड़ी बनाने के लिए, उस दिर उसके पास कोई भी ग्रहक नहीं आया, तो वो परिशान होके, सुबह से शाम तक इंतिजार करता रहा, कोई नहीं आया उससे कटिंग कराने, तो उसने सोचा चलो थोड़ा सा जंगल की तरफ जाता हूँ, वहाँ पर देखके डर गया, और भूत ने उसको, उसके सामने जाकर उसको डरा गया, और मंगुनाई को बुला, कि अब तो मैं तुझे खा जाओंगा, मंगुनाई डरा नहीं, जब हम ड़ते नहीं हैं, तो हम बहुत बहादरी से किसी भी सिचुएशन का सामना भी कर सकते हैं, तो उस उसने कहा, ठीक है, मैंने अपनी थेले में बहुत सारे भूत भरके रखे हुए हैं, और मैं भूतों से डरता नहीं हूँ, और उसने कहा, उसने अपनी थेले में से एक शीशा निकाला, और भूत को दिखाया, जब भूत ने उस शीशे में अपने आपको देखा, तो उसको तो लगाल?